हाय फ्रेंड्स, आज मेरा वीडियो फ्लावरिंग प्लांट्स के ऊपर है। जो balcony में फ्लावरिंग प्लांट्स लगाते हैं, उनको क्या क्या असुविधा फेस करना पड़ता है और कैसे हम लोग ये सब ओवरकम करके balcony में फ्लावरिंग प्लांट्स लगाएँगे, उसके बारे में ये वीडियो है। तो देखते रहिए पूरा वीडियो। मेरा balcony में जो जो फ्लावर खिला है वो सब मैंने इसमें ऐड किया है, तो पूरा वीडियो देखते रहिए। तो balcony में फ्लावरिंग प्लांट्स लगाने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात है सनलाइट। सनलाइट के बिना फ्लावरिंग प्लांट्स होता ही नहीं है। तो सबसे पहले तो फ्लावरिंग प्लांट्स लगाने के लिए एक ऐसा जगह पे balcony चूज़ की, balcony का एक ऐसा जगह चूज़ कीजिए जहाँ पे बहुत अच्छा सनलाइट आता हो। तो सनलाइट सबसे इम्पॉर्टेंट है। और प्लांट को जब आप balcony में सनलाइट में रख भी रहे हो तो ये ध्यान में रखना कि प्लांट का मैक्सिमम ब्रांच जो है वो सनलाइट के एक्सपोजर में आए, यानी कि सनलाइट उसको मिलते रहे। ऐसा होता है कि balcony में हम लोग को जो जब पॉट रखते हैं तो पॉट का मिट्टी में सनलाइट बहुत अच्छा से नहीं आता है, लेकिन ब्रांचेस को कम से कम अच्छा सनलाइट मिलना बहुत ज़रूरी है। और सेकंड पॉइंट है वेल ड्रेन सॉइल में पॉटिंग मिक्सचर को बनाना, वेल ड्रेन सॉइल वाला पॉटिंग मिक्सचर बनाना। आ, तो ये भी एक तो इम्पॉर्टेंट बात है, जब आप प्लांट को लगा रहे हो तो वेल ड्रेन सॉइल में लगाना चाहिए। तो सेकंड पॉइंट ये हो गया, first point sunlight, second point well drain soil. और थर्ड पॉइंट मैं बोलूँगी कि मैन्यूरिंग, इसको टाइम टू टाइम फर्टिलाइज़र देना पड़ता है क्योंकि ये फ्लावरिंग प्लांट है। फॉलिएज प्लांट को आप फर्टिलाइज़र नहीं भी देते हैं तो फिर चल जाता है, लेकिन फ्लावरिंग प्लांट को आपको हर एक हफ्ता में लिक्विड फर्टिलाइज़र देना बहुत ज़रूरी है। तो इसको फर्टिलाइज़ करते रहिए अगर आप फ्लावरिंग प्लांट लगाना चाहते हैं तो। और फोर्थ, ये थर्ड पॉइंट हो गया। फोर्थ पॉइंट होगा पिंचिंग और प्रूनिंग। ये फ्लावरिंग प्लांट के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। जब भी आप फ्लावरिंग प्लांट को लगाते हैं तो बीच बीच में जो स्पेंट फ्लावर होता है उसको तो काटिएगा, और उसके साथ साथ थोड़ा पिंचिंग और प्रूनिंग हर समय करते रहिएगा तो इसका न्यू न्यू ट्विग निकलेगा, वहाँ से कलियाँ निकलेगी और फ्लावरिंग भी होते रहेगा। तो ये हो गया fourth point, pinching and pruning. और ये देखिए मेरा मधुमालती का जो बेल है, मैंने इसको बाहर ग्रिल के बाहर इसका लाइट सनलाइट के एक्सपोजर में रखा तो इसमें कलियाँ निकल आई। तो कोई भी प्लांट आप फ्लावरिंग प्लांट आप लगा सकते हो, लेकिन सनलाइट इसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। और जो आपका पोर्तुलिका होता है, पोर्सलिन होता है, ये सब बहुत easy to grow flowering plant होता है। आप इसको अपने गार्डन में ऐड कीजिए। पोर्सलिन, पोर्तुलिका, ये छोटे छोटे पॉट में भी ये लग जाता है और फ्लावरिंग भी करते रहता है। तो ये सब प्लांट आप ऐड कीजिए। रोज़ आपका हिबिस्कस, ये सब तो है ही। ये देखिए मैंने एक तो हिबिस्कस का स्टेम लगाया था जहाँ से इसका न्यू शूट निकलने लगा। तो आप स्टेम कटिंग से भी आ, बहुत अच्छा से आप फ्लावरिंग प्लांट ग्रो कर सकते हैं। तो पिंचिंग और प्रूनिंग हो गया। लास्ट में मैं बोलूँगी फ्लावरिंग प्लांट में बहुत पेस्ट का प्रॉब्लम होता है, तो इसको भी ध्यान रखिए। इसको बीच बीच में नीम ऑयल स्प्रे करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पेस्ट का प्रॉब्लम, स्पेशली फंगस, मिलीबग, ये सब बहुत अटैक होता है। तो फ्लावरिंग प्लांट जब भी लगाएगा ये चीज़ तो आपको ध्यान में ही रखना पड़ेगा कि इसमें स्पेस अटैक होने की संभावना है। तो इसको टाइम टू टाइम आप पिंचिंग प्रूनिंग तो कीजिएगा, साथ में इसका नीम ऑयल, फिर शैम्पू और पानी का जो मिक्सचर है उसको स्प्रे बॉटल में डाल के इसको स्प्रे करते रहिए। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एक बार आपका फ्लावरिंग प्लांट में पेस्ट का अटैक हो जाएगा तो उसके लिए बचना ही मुश्किल हो जाता है। तो ये थी आज की वीडियो। होप आपको ये वीडियो से फ्लावरिंग प्लांट के बारे में पता चला कि क्या क्या चीज़ करना है। Thank you for watching my video.